हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं कि कौन सा महीना कितना तारीख को लगता है और lip वर्ष क्या होता है। दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा, मैं आप लोग को बिल्कुल आसान तरीका से समझा दूंगा। देखिए, सबसे पहले आपको अपने हाथों को इस तरह से बांध लेना है और आपको याद रखना है कि अगर कोई ऊपर आएगा, यानी कोई भी महीना अगर ऊपर आता है तो वह जो महीना लगेगा वह लगेगा इकतीस तारीख का। अगर कोई महीना नीचे आता है तो वह जो महीना लगेगा वह लगेगा तीस तारीख का। तो चलिए हम लोग सबसे पहले यहाँ जनवरी से स्टार्ट करेंगे। देखिए, जनवरी ऊपर आ गया, यानी जनवरी का जो महीना लगेगा वह लगेगा इकतीस तारीख का। अब देखिए, इसके बाद फरवरी जो है इसके नीचे आ रहा है, लेकिन देखिए इसमें एक बात याद रखना है कि फरवरी का जो महीना होता है वह तीस तारीख का नहीं लगता है। फरवरी का महीना लगता है अट्ठाईस तारीख या फिर उनतीस तारीख का, ठीक है। अब आपको देखिए फरवरी के बाद मार्च आ जाएगा यहाँ पर, यानी यह आ गया ऊपर, तो यह जो मार्च का महीना है यह लगेगा इकतीस तारीख का। मार्च के बाद देखिए अप्रैल आ गया नीचे, तो अप्रैल का महीना जो है वह लगेगा तीस तारीख का। अप्रैल देखिए यहाँ पर था, इसके बाद मई आ जाएगा इसके ऊपर, यानी मई का महीना जो है वह लगेगा इकतीस तारीख का। मई के बाद देखिए क्या आता है, वह आता है जून। जून देखिए नीचे आ गया, तो जून का महीना जो लगेगा वह लगेगा तीस तारीख का। जून के बाद देखिए अंत में आ गया जुलाई, देखिए यह भी आ गया ऊपर, यानी यह जो महीना लगेगा यह लगेगा इकतीस तारीख का। देखिए अब यहाँ पर यह ख़त्म हो चुका है, तो देखिए अब आपको यहाँ से डायरेक्ट यहाँ आना है, यानी देखिए जुलाई था अंत में, तो इसके बाद हम लोग यहाँ पर आएंगे यानी शुरू में। तो देखिए यह भी हो गया ऊपर, तो यह जो अगस्त का महीना होगा यह भी लगेगा इकतीस तारीख का। जुलाई और अगस्त का जो महीना होता है दोनों महीना इकतीस तारीख का लगता है। अब देखिए यहाँ पर है सितंबर, यहाँ पर देखिए अगस्त था, इसके बाद देखिए सितंबर आ गया नीचे, यानी यह जो महीना है यह लगेगा तीस तारीख का। अब देखिए यहाँ पर है अक्टूबर, अक्टूबर आ जाएगा यहाँ पर, तो यह लगेगा इकतीस तारीख का महीना। इसके बाद देखिए आ जाएगा नवंबर, यानी इसके नीचे आएगा, तो नवंबर का जो महीना है वह होता है तीस तारीख का। नवंबर देखिए यहाँ पर आ रहा था, दिसंबर आ जाएगा ऊपर, यानी दिसंबर का जो महीना होता है वह लगता है इकतीस तारीख का। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि कौन सा महीना कितने तारीख को लगता है। तो चलिए अब हम लोग समझ लेते हैं कि फरवरी का महीना कब लगता है अट्ठाईस तारीख का और कब लगता है उनतीस तारीख का। देखिए अगर lip वर्ष होता है तो उसमें फरवरी का मंथ जो है वह लगता है उनतीस तारीख का। अगर lip वर्ष नहीं है तो वह जो साल होगा उसमें फरवरी का मंथ लगेगा अट्ठाईस तारीख का।
तो चलिए हम लोग समझ लेते हैं यह लिप वर्ष क्या होता है। देखिए, जो साल चार से भाग लगाने पर अगर पूरा पूरा कट जाता है, वह जो साल होता है वह होता है लिप वर्ष। जैसे देखिए 2020, यह जो था यह था लिप वर्ष। इसको कैसे पता करेंगे? तो हम लोग चार से भाग लगाएंगे। चार से बीस में भाग लगाएं तो यह लग जाएगा पाँच बार में बीस, और यह संख्या देखिए पूरा पूरा कट गया। यहाँ से देखिए दो उतरेगा तो चार से दो में भाग नहीं लगेगा, यहाँ से एक जीरो उतर जाएगा। जब दो संख्या उतरता है तो यहाँ पर एक जीरो बैठेगा। चार से बीस में भाग लगाएं, यह लग जाएगा पाँच बार में और यह संख्या पूरा पूरा कट जाएगा। यानी चार से हम लोग यह वर्ष में भाग लगाएं तो यह पूरा पूरा कट गया। तो हम लोग कहेंगे कि 2020 जो है वह लिप वर्ष है। यानी जब लिप वर्ष है तो इसमें जो फरवरी का महीना होगा वह लगेगा उनतीस तारीख का, और जो वर्ष lip year का नहीं होता है उसमें जो फरवरी का मंथ लगता है वह लगता है अट्ठाईस तारीख का। जैसे मान लीजिए अभी है 2022, यानी यह जो 2022 है यह lip year है कि नहीं, इसमें हम लोग चार से भाग लगाएंगे। देखिए चार से बीस यह कट जाएगा पाँच बार में, यहाँ से दो उतरेगा, दो में भाग नहीं लगेगा। यहाँ से भी आपको दो को उतारना पड़ेगा। जब दो संख्या उतरता है तो यहाँ पर जीरो बैठ जाएगा। चार से देखिए बाईस में पूरा पूरा भाग नहीं लगेगा, पाँच बार में देखिए होगा बीस, यहाँ से बच जाएगा दो। यानी देखिए यह संख्या पूरा पूरा नहीं कट रहा है तो हम लोग कहेंगे कि 2022 जो है वह lip year नहीं है। यानी 2022 में जो है फरवरी का मंथ लगेगा 28 तारीख का। यानी अभी जो 2022 था इसमें फरवरी का मंथ 28 तारीख का लगा हुआ था। आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि लिप वर्ष हम लोग किसको कहते हैं। लेकिन देखिए इसमें आपको एक चीज़ याद रखना है कि अगर शताब्दी वाला वर्ष होता है, शताब्दी वर्ष हम लोग उसे कहते हैं जो सौ के रूप में आता है। एक शताब्दी जो होता है वह होता है सौ वर्ष का। जैसे मान लीजिए कोई व्यक्ति आपसे पूछ दे कि सोलह सौ ईस्वी जो था वह lip year था कि नहीं, तो देखिए यहाँ पर सोलह सौ है तो इसमें आपको चार से भाग नहीं लगाना है। इसको हम लोग कहेंगे कि यह शताब्दी वाला वर्ष है। इसमें हम लोग भाग लगाएंगे चार सौ से, यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। चार से सोलह को काटें, यह कट जाएगा चार बार में, यानी चार सौ से यह संख्या पूरा पूरा कट गया। यानी हम लोग कहेंगे कि सोलह सौ जो ईस्वी है वह lip year होगा। जैसे मान लीजिए कि तेरह सौ ईस्वी, देखिए तेरह सौ ईस्वी में अगर आप चार से भाग लगा देते हैं तो यह पूरा पूरा कट जाएगा। लेकिन देखिए अगर आप इसे कहते हैं lip year तो यह गलत हो जाएगा, क्योंकि जब शताब्दी वाला वर्ष होता है तो उसमें आपको चार से भाग नहीं लगाना है, उसमें आपको भाग लगाना पड़ेगा चार सौ से। यह दो जीरो से यह दो जीरो कट जाएगा। चार से देखिए तेरह में भाग पूरा पूरा नहीं लगेगा। तो हम लोग कहेंगे कि यह जो तेरह सौ ईस्वी है यह लिप वर्ष नहीं है। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि लिप वर्ष किसको कहते हैं और कौन सा महीना कितना तारीख को लगता है। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को कर दीजिएगा लाइक, और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा।